नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसी खास ड्रिंक बनाकर दिखाएँगे जिसका प्रयोग यदि आप हर रोज भी कर लेते हैं तो आपकी हड्डियाँ मजबूत हो जाएंगी, जोड़ों का दर्द रहता है आपको वो नहीं होगा और भी बहुत सारी बीमारियों में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आपके शरीर में ताकत का खजाना भर जाएगा और 100 सालों तक आप बिना बीमार हुए जी सकते हैं, healthy और तंदुरुस्त। तो चलिए बताते हैं आपको आज की ड्रिंक कैसे बनानी है। दोस्तों, आज की जो ड्रिंक बनेगी वो इस तरह से KhasKhas के साथ बनेगी। KhasKhas को पोस्त भी बोला जाता है और इसको पॉपी सीड भी कहा जाता है और भी ना जाने इसके कितने नाम हैं। दोस्तों, इस तरह से KhasKhas जो होती है वो दिखाई देती है, छोटे-छोटे दाने होते हैं इसके। बहुत ही बढ़िया चीज़ है आपकी हेल्थ के लिए। दोस्तों, हेल्थ को सही रखने के लिए आप इसका प्रयोग हर रोज कर सकते हैं। जो KhasKhas होती है हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया रहती है। KhasKhas में प्रोटीन होता है, फाइबर, ऊर्जा, carbohydrate, iron, calcium, zinc, vitamin B six, omega six fatty acid, magnesium होता है, इसमें प्रोटीन होता है और भी बहुत सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो कि हमारे दिल के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है। pachan तंत्र बिगड़ा रहता है उसके लिए बहुत ही बढ़िया रहता है। बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत ही बढ़िया औषधि है। इसका आप हर रोज प्रयोग करें। कैसे आपने इसका प्रयोग करना है अभी हम आपको वीडियो में बताएंगे। जिन लोगों को नींद नहीं आती है सही से, उनकी अनिद्रा की प्रॉब्लम जो है वो ठीक हो जाएगी इसका यूज़ करके। Diabetes के लिए भी बहुत बढ़िया रेसिपी है। हड्डियां जिनको मजबूत करनी है, यानी जोड़ों का दर्द रहता है, हड्डियां कमज़ोर हो चुकी हैं, वो भी इसका यूज़ कर सकते हैं। KhasKhas में बहुत सारे औषधीय गुण मौजूद होते हैं, इसलिए आप सर्दी हो, खांसी लगी हो आपको, बुखार हो, उल्टी आती हो या कोई स्किन से संबंधी प्रॉब्लम है, सिर दर्द रहता है और मांसपेशियों में ऐंठन है या कोई हार्मोनल समस्या है, तो आप इसका ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि इसमें बहुत सारे पोषक तत्व ऐसे होते हैं जो आपकी बॉडी को सही से करके रखती हैं। वैसे तो इसका आप गर्मी में भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसकी जो तासीर होती है वो ठंडी होती है, लेकिन दोस्तों आप इसका प्रयोग सर्दी में भी कर सकते हैं, आपको बेहतर ही फ़ायदे मिलेंगे। हाई ब्लड प्रेशर के लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं और जिन लोगों को वजन और स्ट्रेस कम करना है अपना, वो भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बता देते हैं हमने इसमें क्या-क्या डालना है, कैसे हमने अपनी ड्रिंक बनानी है। ड्रिंक बनाने के लिए दोस्तों आपको एक चम्मच KhasKhas ही बहुत है। इस तरीके से आपने KhasKhas लेनी है एक चम्मच। दोस्तों, पहले इसको अच्छे से साफ़ कर लें। साफ़ करके ही आपने इसको लेना है। कई बार इसमें मिट्टी वगैरह चली जाती है तो उसको निकाल के रख ले पहले ही साफ़ करके। अब आपने इसको कढ़ाई में बनाना है या फिर आप इसको पैन में भी बना सकते हैं। जैसे कि मैं बना रही हूँ, बस आप इसी तरीके से बनाइए, आपको बहुत ही टेस्टी भी लगेगी और आपके लिए ये बहुत ही बढ़िया ड्रिंक रहेगी। तो इस तरीके से मैंने ली है यहाँ पर कढ़ाई। इसमें मैं एक छोटा चम्मच घी डाल देती हूँ इस तरीके से। ज़्यादा आपने घी नहीं डालना है या ज़्यादा भी डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मैंने यहाँ एक छोटा चम्मच घी लिया है। घी को गर्म होने दे पहले और गैस आपने लो टू मीडियम रखनी है। अब इसमें डालेंगे दोस्तों, ये मैंने बादाम काट लिए हैं पहले ही। इस तरीके से आपने एक चम्मच बादाम लेना है। बाकी जो बादाम मैंने बचा लिए हैं, उनका भी हम यूज़ कर लेंगे बाद में। वो मैं आपको बाद में बताऊँगी कैसे यूज़ करना है। आपने बादाम को इस तरीके से रोस्ट करना है। साथ ही इसमें डाल देते हैं काजू। जो काजू और बादाम है, ये भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया रहते हैं। आपने इनको रोस्ट करना है। रोस्ट आपने लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसको करना है, क्योंकि यदि आप तेज़ आंच में इसको रोस्ट करेंगे तो ये जल जाएंगे तेज़ी से, अच्छे से नहीं सीकेंगे। इसमें डाल लेते हैं दोस्तों वही KhasKhas जो अभी मैं आपको बता रही थी। एक चम्मच आपने KhasKhas डालनी है, इसको भी आपने रोस्ट करना है। दोस्तों जो ये तीनों चीज़ें हैं बहुत ही बढ़िया है। अभी हम इसमें किशमिश भी डालेंगे, थोड़ा सा हम इसको रोस्ट कर लेते हैं। थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद ही हम इसमें किशमिश डालेंगे। बादाम में दोस्तों एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, इससे स्किन जो ड्राई रहती है हमारी, उससे आप छुटकारा पा सकते हैं। इसके अलावा स्किन की कोई भी प्रॉब्लम है उसको आप सही कर सकते हैं इसके खाने से, और ताकत भी आती है हमारे अंदर इनको खाने से। बादाम खाने से आप Immunity को बढ़ा सकते हैं, शरीर को एनर्जी मिलती है इसको खाने से, और हड्डियां तो हमारी मजबूत बनती है। साथ ही साथ ये दिमाग के लिए भी बहुत ही बढ़िया है। और जो काजू होते हैं, काजू भी हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है। शरीर में ग्लूकोज लेवल को भी ये कंट्रोल करके रखता है। जो लोग हर रोज सीमित मात्रा में काजू खाते हैं, यानी ज़्यादा नहीं खाते, कम खाते हैं, उनका pachan बहुत ही बढ़िया रहता है। ज़्यादा मात्रा में आपने इसका कभी सेवन नहीं करना है। अगर आप तीन से चार काजू हर रोज खा लेते हैं तो आपका वजन भी कंट्रोल में रहेगा और शरीर को तो एनर्जी मिलेगी ही। साथ ही साथ दोस्तों स्किन पर जो झुर्रियाँ आ जाती है ना, उसकी समस्या को भी ये सही कर देता है। तो कुल मिलाकर काजू के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो हमने इस ड्रिंक में बहुत ही बढ़िया बढ़िया चीज़ें ली हैं, आप इसका यूज़ ज़रूर करें और इसी तरीके से आपने बनाना है। तो देखिए बातों बातों में ये भी रोस्ट हो चुका है। अब इसमें डाल लेते हैं दोस्तों एक चम्मच किशमिश। किशमिश आप पहले धो कर लें। इस तरीके से मैंने ये पहले धो ली थी।
आप चाहे तो इसको भिगो कर भी यूज़ कर सकते हैं। भिगो कर भी ये किशमिश जो है वो बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। तो इस तरीके से आपने किशमिश भी डाल लेनी है। किशमिश आपने बाद में ही डालनी है, नहीं तो आपके ये जल जाएगा तो आपको पीने में बढ़िया नहीं लगेगा। और साथ ही डाल लेते हैं इसमें चुटकी भर हल्दी। हल्दी अगर घर की हो तो वो बढ़िया है, मार्केट से मिलावट वाली हल्दी मिल जाती है तो वो इतना असर नहीं करती। और दोस्तों आपने इसको रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करते ही जैसे ये रोस्ट हो चुका है, अब इसमें डालेंगे दूध। दूध अपने हिसाब से ले लीजिए जितना आपने दूध यूज़ करना है। एक व्यक्ति के लिए बनाना है या दो व्यक्ति के लिए बनाना है, आप देख लीजिए उतना आपने दूध ले लेना है। मैं यहाँ पर एक गिलास तैयार करूँगी, यानी मैंने डेढ़ गिलास दूध लिया है, एक गिलास रह जाएगा तब तक मैंने इसको पकाना है। पकाना बहुत ही बढ़िया तरीके से है। पहले आप जो आंच है वो ज़्यादा रखें, उसके बाद आप सिम गैस कर लें, क्योंकि सिम गैस पर ये बहुत अच्छे से पक जाएगा। तो इस तरीके से आपने इसको पकाते रहना है। कम से कम 10 मिनट आपके लग जाएंगे इसको पकाने में। अब इसमें डालते हैं दोस्तों इसको थोड़ा सा मीठा करने के लिए। वैसे तो इसमें किशमिश भी डाली है, लेकिन थोड़ी ही डाली है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें खांड डालिए। मैंने ये खांड ली है, देसी खांड। दो चम्मच मैंने देसी खांड के डाले हैं। आप चाहे तो इसमें मिश्री भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो इसमें गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर डले वाली मिश्री आती है उसका आप यूज़ कर सकते हैं। खांड में क्यों डाल रही हूँ इसमें? क्योंकि दोस्तों जो देसी खांड होती है ना, वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया रहती है। जैसे हम शुगर का यूज़ करते हैं तो शुगर हमें नुकसान करती है, तो उस नुकसान से बचने के लिए हम खांड का यूज़ करते हैं। अब आप पूछेंगे कि देसी खांड क्या होता है? देसी खांड भी दोस्तों गन्ने के रस से ही बनाई जाती है। जैसे कि चीनी शुगर बनाई जाती है ना, शक्कर बनाई जाती है, उसी तरीके से खांड भी बनाई जाती है। लेकिन जो शक्कर होती है, शुगर होती है, वो ज़्यादा रिफाइंड की हुई होती है और उसके अंदर के जो तत्व होते हैं, फाइबर होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं ज़्यादा रिफाइन करके। जबकि जो ये खांड होती है वो गन्ने के रस का कम रिफाइंड रूप है, यानी गन्ने के रस को कम रिफाइंड किया जाता है तब देसी खांड बनाई जाती है। देसी खांड बहुत ही बढ़िया है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़े भी ले सकते हैं, शुगर में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। देसी खांड जो है आपको Diabetes में भी आराम करेगी, जोड़ों के दर्द में भी ये बहुत ही राहत देती है, आर्थराइटिस जैसी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। यहाँ तक कि दोस्तों आप इसके खाने से वजन को भी कम कर सकते हैं। देसी खांड में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, ये पेट की हमारे सफाई कर देता है और बैक्टीरिया को ये ख़त्म कर देता है। तो आप इसका यूज़ ज़रूर करें देसी खांड का चीनी की जगह। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसमें खांड भी मिला लेनी है, अच्छे से इसको पकाना है। तो ये देखिए दोस्तों बातों बातों में ये थोड़ा सा कम हो गया है दूध। अब इसमें दोस्तों डाल लेते हैं थोड़ी सी इलायची। इलायची का पाउडर डाल लें। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डाल लीजिए, नहीं तो आप रहने दें। तो इस तरीके से ये सब कुछ हो गया है रेडी और इसको आप ले सकते हैं किसी भी बीमारी में। तो आप इसको चाहे तो सुबह यूज़ कर लें, सुबह पी ले खाली पेट खाली पेट भी बहुत ही बढ़िया असर करेगा, या फिर दिन में किसी भी टाइम इसको ले सकते हैं, रात को लेकर भी सो सकते हैं। दोस्तों, इस रेसिपी को लेकर आप अपनी हड्डियों को मजबूत कर सकते हैं। KhasKhas जो है और बादाम, काजू हड्डियों को मजबूत बनाने में आपकी बहुत मदद करेंगे। कब्ज की समस्या रहती है, पेट खराब है, pachan नहीं ठीक से है, तो उस समस्या से भी आप निजात पा सकते हैं इस ड्रिंक को लेकर। मुंह के छालों के लिए भी बहुत ही बढ़िया है ये ड्रिंक। और ब्लड प्रेशर जिनका हाई रहता है तो ब्लड प्रेशर को कम करने में भी ये आपकी मदद करेगी। आंखों के लिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। जिन लोगों की आंखें कमज़ोर हैं, बच्चों की आंखें कमज़ोर हैं, तो उनको ज़रूर दीजिए ये रेसिपी बनाकर। pachan को भी ये सुधार कर रख देता है। तो इतने सारे फ़ायदे मिलते हैं हमें इस रेसिपी से। जिन लोगों को साइनस की प्रॉब्लम रहती है, यानी नाक बंद रहता है, वो भी इसका यूज़ कर सकते हैं। इसको लेकर बस फटाफट से आपने कंबल ओढ़ के पड़ जाना है, लेट जाना है, ताकि आपको हवा वगैरह ना लगे। देखना फिर कितना तेज़ी से असर होगा आपकी बॉडी में। आपकी जो बीमारियां हैं वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगी। beauty भी आपकी बढ़ेगी इससे, क्योंकि इसमें बहुत ही बढ़िया बढ़िया इंग्रेडिएंट हैं। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। गिलास में डालकर इस तरीके से आप इसको गार्निश भी कर सकते हैं या फिर बिना गार्निश किए हुए ले सकते हैं। इसमें मैंने बादाम डाल दिए हैं और पिस्ता डाल दिया है और काजू डाल दिया है। तो इस तरीके से ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी बन गई है। बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगी। अगर आपके बच्चे ड्राई फ्रूट नहीं लेते हैं, यानी दोस्तों यदि आप इस तरीके से दूध बनाते हैं और वो नहीं लेते हैं, तो मेरे पास उसके लिए भी उपाय हैं। आपने क्या करना है, जो ड्राई फ्रूट्स लिए हैं और जो KhasKhas ली थी, इनको थोड़ा सा रोस्ट करके इनको आपने मिक्सी में पीस लेना है, फाइन सा पाउडर बना देना है इनका, और फिर दूध में इसको उबाल लें। बच्चों को पता भी नहीं चलेगा उन्होंने क्या ले लिया है। तो इस तरीके से आप बच्चों की भी हेल्थ को सुधार सकते हैं, उनकी हड्डियां मजबूत कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।